हेलो हिप हॉप लिसनर्स, तो कैसे हो आप लोग। तो भाइयों पहली अपडेट जो है वो Yawar की तरफ से आ रही है। तो भाइयों जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि Yawar बहुत ही जल्दी अपना एक सिंगल ड्रॉप करने वाला है। तो जी हाँ, उन्होंने पोस्टर आउट कर दिया गाने का और गाने का नेम है लाइफस्टाइल बाय Yawar। सिंगर और लिरिसिस्ट वही है और जहाँ तक मुझे पता है कि म्यूज़िक भी उन्होंने ही दिया होगा शायद। तो जल्दी आप लोग को ये गाना देखने को मिलने वाला है। जब भी इसकी अपडेट्स आती है तो आप लोग को इस चैनल के थ्रू पता चल जाएगा। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो नैज़ की तरफ से आ रही है। तो भैया नैज़ और कवि का एक ट्रैक आने वाला है जिसका नाम है केस और पोस्टर आप लोग के स्क्रीन पे है। इसका म्यूजिक प्रोड्यूस करा है ऑडियो क्रैकर ने। तो ये गाना भी जल्दी देखने को मिलेगा। जब भी ये ड्रॉप होता है आप लोग को अपडेट मिल जाएगी। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो बेला के न्यू सॉन्ग से रिलेटेड है। तो उन्होंने आज अपने INSTAGRAM में एक स्टोरी डाली है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। Finally after long time get ready to see me in music videos, get ready for that, jeans long T shirt and black jacket वाला बेला कमिंग अप नेक्स्ट। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो मुक्ता के, के इंटरनेशनल कोलैबोरेशन से रिलेटेड है और ये जो गाना होने वाला है इसका नाम है थिंक अबाउट मी और ये होगा मुक्ता और एक्लिप्स का। पोस्टर आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो। फिलहाल ये गाना कमिंग सून है, तो जब भी इसकी अपडेट्स आएगी तो मैं आप लोग को बता दूंगा। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो kalamkaar की तरफ से आ रही है। तो भैया kalamkaar से आज एक ट्रैक आउट हुआ है जिसका नाम है Khaas hai और ये है J Trix और Subspace का। बहुत सही ईपी का फर्स्ट ट्रैक है ये, जो कि J Trix की होने वाली है। बहुत ही जल्दी ये भी आप लोग को देखने को मिल जाएगी। तो ये फर्स्ट ट्रैक है इस ईपी का, तो आप लोग ये गाना जाके सुन सकते हो। फिलहाल ये इंडिया में ट्रेंड कर रहा है 41 नंबर पे। J Trix का ये जो गाना है बहुत ही अच्छा गाना है, आप लोग को ये गाना ज़रूर सुनना चाहिए। हर चीज़ टॉप नॉच है और मेरे को ये गाना बहुत ही पसंद आया है। तो मैं तो इस गाने को अभी फ़िलहाल काफ़ी सुनने वाला हूँ। तो आप लोगों ने सुना कि नहीं मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, और अगर सुन लिया है तो कैसा लगा है ये भी ज़रूर बताना। तो अब अपन बात करने वाले krsna और rcr के बारे में। तो भाइयों इन दोनों के बीच में जो भी चीज़ें हुई है वो मैंने कल के वीडियो में क्लियर कर दिया है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। आगे की बात करते हैं कि क्या हुआ है आगे इसमें। तो फिलहाल sikander kahlon ने भी इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट करा है और कुछ ऐसा ट्वीट करा है उन्होंने, Krsna I stand with you bro, IPL you all better pay up, hashtag fight the power. इसके अलावा rcr ने भी कुछ स्टोरीज डाली है जिसमें उन्होंने इस पूरा मैटर को क्लियर करा है और बताया है कि इसमें उनका कुछ हाथ नहीं है और ये जो उनको डील मिली थी वो एक एजेंसी के थ्रू मिली थी। तो आप लोग वो स्टोरीज देख सकते हो यहाँ पे।
हेलो फैम, तो आज मैं यहाँ पे बात करने के लिए आया हूँ जो मेरा रिसेंटली अभी गाना आया है आईपीएल के लिए, आएंगे हम वापस। तो मुझे कल से लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि आपने krsna भाई का गाना कॉपी किया है। तो आप सबको मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो गाना है हमें एक एजेंसी के थ्रू आया है जिसका हुक, कंपोजिशन, लिरिक्स और म्यूज़िक सब कुछ उनका है। बस उनको इस गाने के लिए मेरी वोकल चाहिए थी। उन्होंने मुझे इस गाने के लिए एक ड्रम, डमी ट्रैक बना के दिया कि आपने सेम ऐसा ही फ्लो रखना है। आप सब जानते हैं कि ये मेरा फ्लो नहीं है, आपने मेरे बाकी भी गाने सुने हैं, मेरा फ्लो इससे बिल्कुल डिफरेंट होता है। ये उनकी एजेंसी की डिमांड थी, हमें बिल्कुल ऐसा चाहिए, उन्होंने डमी भेजा तो देन मैंने उनको ये गा के भेज दिया। और इससे पहले मैंने कृष्णा भाई का जो गाना है देख कौन आया वापस वो नहीं सुना था। अगर मैंने सुना होता तो मैं कभी ये रिकॉर्ड भी ना करता। और रही क्रेडिट देने की बात, ना तो ये मेरे यूट्यूब से अपलोड हुआ है और ना तो ये मेरे INSTAGRAM से अपलोड हुआ है, ना ही मेरे किसी SOCIAL MEDIA से अपलोड हुआ है। जहां से भी ये अपलोड हुआ गाना आप देख सकते हैं, उसके नीचे मेरा भी नाम नहीं है, कहीं मुझे भी मेंशन नहीं किया गया। और रही हुक की बात, और आप, और आप देख सकते हैं कि हुक में मेरी वोकल भी नहीं है, हुक मैंने नहीं गाया, हुक में आप देख सकते हैं उसमें मेरी वोकल भी नहीं है। कृष्णा भाई के साथ साथ मैं सभी Artist की बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, क्योंकि मुझे पता है गाना जो बनाते हैं अगर उसको कोई ऐसा जाए उस Artist को दुख होता है और कॉपी करने वाला इंसान ज़्यादा देर तक नहीं टिकता। और बस मैं यही कहना चाहता हूँ, अपनी ओर से मैंने ये क्लियर कर दिया। जो समझदार लोग हैं वो समझ जाएंगे और जो नहीं समझना चाहते उनका मैं कुछ नहीं कर सकता। बस ये कहना चाहता हूँ, मोहब्बत बनाए रखिए। और मेरे सजदे गाने का टीजर आ चुका है, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा वो विंडो को कीजिए स्वाइप अप और टीजर देखिए, और पूरा गाना आपको 13 तारीख को दे दिया जाएगा। शुक्रिया।
तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो muhfaad की तरफ से आ रही है। तो भाई muhfaad का जो अभी रिसेंटली एक ट्रैक आया है जिसका नेम है आमीन, उसको कहा जा रहा है कि वो एक सबलिमिनल डिस है krsna के लिए। तो इस चीज़ के ऊपर muhfaad का क्या कहना है यहाँ पे आप लोग सुन सकते हो। उन्होंने क्यू एन ए रखा था आज अपने इंस्टा पे, जिसमें उनसे यही क्वेश्चन पूछा गया, तो उन्होंने कुछ ऐसा रिप्लाई दिया है।
सबलिमिनल्स क्यों <laughs> डाले थे और दो तीन साल पहले लोग भाई किसको कह रहा है? रिप्लाई ज़रूर करना अगर कर सकते हो। बहुत मुश्किल है ब्रो, बहुत मुश्किल है याद कर पाना कि किसको बोला था दो तीन साल पहले।
तो अब अगली अपडेट की तरफ बढ़ता है। तो ये जो अपडेट है वो फादी की तरफ से आ रही है। तो भाइयों फादी की एक ईपी आने वाली है बहुत जल्द और उसकी उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है। ईपी का नेम है हराम टोपिया और इसके अभी ट्रैक लिस्ट आउट नहीं हुई है, पर जल्दी इसके ट्रैक्स ड्रॉप होने वाले हैं। तो यहाँ पे आप लोग पोस्टर देख ही सकते हो। जैसे इससे रिलेटेड कुछ अपडेट्स आती है तो मैं आप लोग को बता ही दूंगा। तो अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये जो अपडेट है वो brodha v की तरफ से आ रही है। तो भाइयों फाइनली brodha v का एक ट्रैक आने वाला है, इस साल का उनका पहला ट्रैक, और वो ड्रॉप होगा अक्टूबर में। तो उन्होंने अपने INSTAGRAM में कुछ ऐसी स्टोरी डाली है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, फर्स्ट सिंगल अक्टूबर 2020। तो जो भी brodha v के फैंस हैं आप लोग को महीना पता चल चुका है, डेट अभी भी कंफर्म नहीं है कि किस तारीख को ये गाना ड्रॉप होगा, गाने का क्या नाम है। तो जो भी अपडेट्स आएगी आगे brodha v की तरफ से तो मैं आप लोग को बता दूंगा वो। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो एमीवे की तरफ से आ रही है। तो भाइयों एमीवे कल लाइव आए थे अपने यूट्यूब चैनल से, और ये एक नॉर्मल लाइव नहीं था जैसे वो अपनी पब्लिक से इंटरेक्शन करते हैं वैसे कुछ नहीं था। इसमें वो एक गेम स्ट्रीम कर रहे थे जिसका नाम था पेस 2020, और ये जो स्ट्रीम थी वो काफ़ी अनस्टेबल सी थी। 3 से 4 बार एमीवे ने स्ट्रीम करा 5-5 मिनट के लिए, और शुरू की जो 2 स्ट्रीम्स थी उसमें ना ही कमेंट्री आ रही थी ना ही कुछ ऐसा जिससे पता चले कि ये एमीवे ही लाइव कर रहे हैं। तो काफ़ी लोगों को लग रहा था, इनफैक्ट मेरे को भी लगा था कि एमीवे का जो चैनल है वो हैक हो चुका है, शायद कोई बग होगा। पर तीसरी स्ट्रीम में उनका माइक ऑन हो गया था और पता चल गया था कि वो एमीवे ही, अ, स्ट्रीम कर रहे हैं। पर उससे पहले तुम्हारे भाई ने एक वीडियो बना दी थी जिसमें मैंने बता दिया था कि एमीवे का चैनल हैक हो चुका है, पर वो बहुत ही जल्दी मैंने डाउन भी कर ली थी वीडियो, जैसे ही मुझे कंफर्मेशन मिला कि चैनल हैक नहीं हुआ है। मुश्किल से वो दस मिनट तक रही होगी वीडियो। तो यही मुझे बताना था कि कल मुझसे एक गलत वीडियो डल गई थी, तो उसके लिए सॉरी, और आइंदा से ये ना हो ये मैं कोशिश करूँगा। और फिलहाल एक गुड न्यूज़ भी है सबके लिए, मेरे लिए भी और एमीवे के फैंस के लिए भी, कि एमीवे जो है वो लाइव आने वाला है उनके यूट्यूब चैनल से और वहाँ पे वो गेम स्ट्रीम करेंगे। तो काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आप लोग खुश हो या फिर नहीं। और काफ़ी लोग को ऐसा लग रहा है कि मैं एमीवे का हेटर हूँ, इसलिए मैंने वो वीडियो बना दी थी और मैं काफ़ी खुश लग रहा था उनके हिसाब से।
यार भाई मेरे वीडियो में गलत कमेंट मत कीजिए यार। अरे भाई भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार, मैंने आज तक किसी के वीडियो में बुरा कमेंट नहीं किया है भाई। प्लीज़ यार मेरे भी वीडियो में गलत कमेंट मत कीजिए प्लीज़ भाई, मैं भाई समझ के बोल रहा हूँ दोस्तों, प्लीज़ आप वीडियो देखिए प्लीज़ भाई, लेकिन गलत कमेंट मत कीजिए यार, दिल से लगता है भाई, आप समझ ही सकते होंगे, मैंने आज तक किसी के में गलत कमेंट नहीं किया भाई, प्लीज़।
तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो Dhruv Sthetick की तरफ से आ रही है। तो भाइयों इनका एक ट्रैक आया है जो कि है शिव के साथ में, गाने का नेम है Swimming बाय शिव और इसमें फीचरिंग है ध्रुव की। तो ये ट्रैक आप लोग जाके सुन सकते हो, इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सच बताऊं तो मुझे ये गाना बहुत ही पसंद आया है। पूरा गाना इंग्लिश में है पर काफ़ी सिंपल सा गाना है और एकदम चिल वाइब्स है और दोनों ही भाइयों का काम मुझे काफ़ी पसंद आया है। तो मैं कहूँगा कि आप लोग एक बार जाके ये गाना सुनो और जिन भाइयों ने भी सुन लिया है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ कि कैसा लगा है आप लोगों को। तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो सीधे मौत की तरफ से आ रही है। तो भाइयों सीधे मौत का एक गाना आने वाला है जिसका नाम है दम पिशाच और ये होगा करण कंचन के म्यूज़िक पे और ये इलेवेंथ को ड्रॉप होने वाला है गाना। तो आप लोग वेट कर सकते हो, बहुत ही जल्दी ये गाना देखने को मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतनी अपडेट्स थी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।